मुझे मौर्शी पेद्व्यास की पंक्तियां याद आती हैं जो नोंने नारीश सक्ति के बारे में कहा है खास तोर पर मात्री सक्ति के बारे में कि नास्ति मात्री समा छाया, नास्ति मात्री समा गतिही, नास्ति मात्री समम त्राणा, नास्ति मात्री समा प्रिया यानि मा के समान कोई छाया नहीं है मा के समान कोई सहरा भी नहीं है मा के समान कोई रखसग नहीं है और मा के समान कोई बिरिया भी नहीं होता है और मुझे लगता है कि मात्रिश सक्ति के प्रतिय अगरे भाव घर नागरी के मन में आ जाए तो मुझे लगता है कि कुछ भी असंभव नहीं है मुझे मौर्शी बेद्व्यास की पंक्तियां याद आती है जो नोंने नारीश सक्ति के बारे में कहा है खास दोर पर मात्री सक्ति के बारे में कि नास्ति मात्री समा छाया नास्ति मात्री समा कती नास्ति मात्र समम्त्राणा नास्ति मात्री समा प्रिया यानि मा के समान कोई छाया नहीं है मा के समान कोई सहरा भी नहीं है मा के समान कोई रख्सक नहीं है और मा के समान कोई बिरिया भी नहीं होता है और मुझे लगता है कि मात्री सक्ति के प्रतिय अगर भाव हर नाकरी के मन में आ जाए तो मुझे लगता है कि कुछ भी असंभव नहीं है